ज्यानवापी मौस्क के साइंटिफिक सर्वे का रिजल्ट अब होगा रिवेल क्या है ये हिटन टूथ जानने के लिए रुखिया सिर्फ साठ सेकेड दरसल वारानासी कोड ने ओडर किया कि ज्यानवापी मौस्क की साइंटिफिक सर्वे का रिपोर्ट पबलिक किया जाए और सब कंसर्ण पार्टीज को इस तक पहुचने का अधिकार दिया जाए दरसल यह फैसला एक यह विश्वेशा डिस्टिक जज ने दिया है जब हो कुछ अप्लिकेशन को डिस्पोज आफ कर रहे थे जिनमें से कुछ लोग सर्वे रिपोर्ट की मांग कर रहे है आपको याद होगा कि वारानासी डिस्टिक जज ने जुलाई 21, 2023 को एक ओर्डर दिया था जिनमें उन्होंने आर्केलोजिकल सर्वे उफ इंडिया एसाई को ग्यानवापी कॉंप्लेक्स का साइंटिफिक सर्वे करने का आदेश दिया था उनका ये परपस था कि देखा जाए क्या मॉस्क एक पहले से मौजूद हिंदू टेंपल के स्ट्रक्चर पर बना हुआ है या नहीं नहीं हॉनरबल सुप्रीम कोर्ट ने इस सर्वे को अलव किया था अगस्त 2023 में एकसेट वजू खाना एरिया में जहां पर शिवलिंग मिलने का दावा किया गया था इस फैसले के बाद अंजुमन इंतिजामिया मस्जित कमिटी ने अलाबाद हाई कोर्ट में एक पिटिशन भी फाइल की थी जिसमें उन्होंने ASI सर्वे को रोकने का डिमांड किया था लेकिन कोर्ट ने उनके अपील को रिजेक्ट ही किया और ASI को सर्वे करने का अधिकार दिया तो report मिलने के बाद हमें देखने को मिलेगा कि क्या ये mosque एक pre-existing Hindu temple के उपर बनाय गया है या नहीं